Hello students, how are you? Overhead के क्वेश्चंस पे चल रहे थे कल हम लोग। पूरा चैप्टर देखा था हम लोगों ने कि किस तरीके से ओवरहेड का चैप्टर है। उसके बाद ओवरहेड के बारे में और कई सारी बातें हुई थी। लाइक पूरा प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा हमने, पूरा सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा, सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के सारे मेथड पढ़े, और उसके बाद में लास्ट में हमने जाकर रिकवरी रेट देखा, अंडर ओवर रिकवरी का ट्रीटमेंट क्या होता है वो सारी चीज़ें देखी। ये सब कुछ निपटाने के बाद में हम लोगों ने स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस देखे थे, और स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस देखने के बाद में हम लोग उसके पीछे वाले क्वेश्चंस पे थे, प्रैक्टिस वाले, और हमारे सामने ये सिचुएशन थी कि इनको हम कल डिस्कस करेंगे। आ, आज मैंने एक टेस्ट भी डाला था TELEGRAM पे। कितने बच्चों ने टेस्ट कर लिया है? कितने बच्चों ने टेस्ट कर लिया है? टेस्ट कितने बच्चों ने कर लिया है? जी बताइए मैडम। हम बस इसी चीज़ के लिए फ़ोन किया मैडम। हाँ हाँ बिल्कुल, क्या हुआ है? हाँ बताइए। नहीं मैडम, मैं बहुत कम एज का बंदा हूँ और एकदम परफेक्ट हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब देखिए कोई रेलिवेंट कॉल है तो बता दीजिए, क्योंकि मैं इस टाइम कहीं मीटिंग में हूँ, जूम मीटिंग पे बैठा हुआ हूँ। अगर बस ये कंफर्मेशन है कि ठीक है, नहीं तो बिल्कुल परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। Thank you, thank you, thank you ma'am. Drop rate बहुत ज़्यादा आ रहा है, फ्रॉम ड्रॉप फ्रेम ड्रॉप्स।
बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने कर लिया है done, test done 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 done, test complete हो गया in twenty minutes, very good. Mohit ने टेस्ट कर लिया बीस मिनट में। सर एक क्वेश्चन गलत हुआ, ओके कोई बात नहीं, डन, ठीक है। तो मतलब बहुत सारे बच्चों ने टेस्ट किया है और ठीक हो गया। आ, फ्रेम ड्रॉप्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, मैं एक मिनट इसको ना दोबारा से रीस्टार्ट कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ड्रॉप्स आ रहे हैं।
सही सोचता नए वाले।
काम करके पता चला,
हाँ अभी चलाया ना मैंने कल परसों।
ओके बहुत ज़्यादा। एक बच्चा कह रहा है कि सर अभी एक हुआ है और दूसरा लाइव क्लास के बाद करेगा, ओके। और एक बच्चा कह रहा है कि सेकंड क्वेश्चन टेन मार्क्स का कैसे हो सकता है, एग्जाम में ही टेन मार्क्स का आया हुआ है वो वो एग्जाम में ही टेन मार्क्स का आया था, तो टेन मार्क्स का कैसे हो सकता है, क्योंकि एग्जाम में ही टेन मार्क्स का आया हुआ है वो। ओके, ड्रॉप बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, फ्रेम ड्रॉप्स। मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ एक बार इसको, फ्रेम्स बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो रहे हैं। आ, इसमें बच्चा कह रहा है एक बहुत आसान था, अगर इतना है तो हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे, मोहित कह रहा है। बेटा एग्जाम के क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल ही आते हैं और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग के नंबर अच्छे ही आएंगे। देखिएगा हमारे पास question number four study mat के अंदर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस में क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं एक बार क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। और एक दूसरी चीज़ ये कि थोड़ा सा आज जो है फ्रेम थोड़े ज़्यादा ड्रॉप हो रहे हैं तो इग्नोर करिएगा, आवाज़ आती रहेगी, फ्रेम्स ड्रॉप हो सकते हैं, मतलब कट कट के थोड़ा सा आ सकता है। हाँ जी, सुरभि कह रही है कि आंसर कहाँ से चेक होंगे। बेटा अभी आंसर करवाएंगे टेस्ट के, चिंता मत करिए, अभी दिखाएंगे पूरा का पूरा। फ्यूल एंड हीट को प्रपोर्शन में अपोर्शन किया था वो नहीं हुआ। अच्छा, आ, थोड़ा लेंथी क्वेश्चन था, उसने बीस मिनट लिए, दूसरे ने उसको कंपनसेट कर दिया चार पाँच मिनट में। बिल्कुल ठीक बात है, ऐसे ही होता है बिल्कुल, एक क्वेश्चन बड़ा और एक क्वेश्चन थोड़ा छोटा। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर ओवरहेड का स्टडी मटेरियल का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के अंदर, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के अंदर हम चल रहे थे। फोर्थ क्वेश्चन हमारा रहता था, आ जाइए।
फोर्थ क्वेश्चन एक बढ़िया क्वेश्चन है, देखते हैं, पढ़ते हैं। Gemini Enterprises undertakes three jobs A B C, all of them require use of special machine and also use of a computer. एक मशीन चाहिए और एक कंप्यूटर चाहिए। The computer is hired and the hire charges work out four lakh twenty thousand per annum. तो कंप्यूटर आपने किराए पे ले लिया, फोर ट्वेंटी पर एनम उसकी कॉस्ट है। Expenses regarding the machine, machine के रिगार्डिंग आपको कुछ खर्चे बताए जा रहे हैं। Rent for the quarter, rent for the quarter seventeen thousand five hundred, depreciation per annum two lakh, in direct charges one lakh fifty thousand per annum. कुछ खर्चे इन्होंने दे दिए हैं आपको पर एनम में और कुछ खर्चे इन्होंने दे दिए हैं आपको क्वार्टरली। इसको आपको एक ही टाइप पर लाना पड़ेगा, या तो सारा का सारा पर एनम, या तो सारा का सारा पर मंथ, या तो सारा का सारा क्वार्टरली। ओके, इसके बाद में कह रहे हैं आगे, during the first during the first month of operation the following details were undertaken from the job register. आ, बहुत बहुत ज़्यादा कट कट के आ रहा है, मैं इसे दोबारा से रीस्टार्ट करूं, क्या करूं समझ में नहीं आ रहा, बहुत ही ज़्यादा कट रहा है। आवाज़ आ रही है आपको क्लियर या आवाज़ भी नहीं आ रही? आवाज़ आ रही है, आवाज़ है वो भी नहीं आ रही। Sound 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 voice frame so cut ही रहे हैं। साउंड का बताइए, साउंड प्रॉपर आ रही है या नहीं आ रही है? साउंड क्लियर है, फ्रेम्स कट रहे हैं, बस यही बात है। ठीक है, हाँ जी, साउंड क्लियर है। और the stream current bit rate two six zero six point six one is lower than recommended. The stream bit rate twenty five hundred K B P S. One minute. Stream bit rate ठीक करा हुआ है। और ये ड्रॉपिंग रेट 47 ठीक है, अब पहले से बेटर आ रहा होगा, पहले से बेटर आ रहा होगा जी। देखेगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके अंदर क्या किया है इन्होंने, बड़ा समझने वाली बात है। एक इन्होंने कंप्यूटर उठा लिया और एक इन्होंने ले ली मशीन। कंप्यूटर का खर्चा four lakh twenty thousand per annum है, मशीन का खर्चा सेवनटीन फाइव हंड्रेड, टू लाख और one fifty, seventeen five hundred पर क्वार्टर दे दिया, टू लाख पर एनम दे दिया, वन फिफ्टी पर एनम दे दिया। ठीक है जी, देख लेंगे एनुअल कन्वर्जन करना है या किस तरीके से कन्वर्जन करना है। आ जाइए। इसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है ड्यूरिंग द फर्स्ट मंथ, देखिए मंथली डेटा है, मंथली, तो हमें खर्चों को मंथ पे लाना होगा, तो खर्चों को मंथ पे लाते हैं। इसे आप मंथली बनाएंगे, डिवाइड बाई ट्वेल्व, ये आपके पास आ जाएगा four lakh twenty thousand divide by twelve, thirty five thousand per month. Machine को क्वार्टरली है, divide by three month, per annum twelve, per annum twelve, seventeen five hundred divide by three, five eight three three plus two lakh divided by twelve, sixteen six six seven plus one fifty divide by twelve, twelve five hundred, और इन तीनों को जोड़ा, ये भी thirty five thousand per month हो गए, ये भी thirty five thousand per month पे आ गए। तो ये भी thirty five thousand per month, ये भी कंप्यूटर भी और मशीन भी। ओके, अब क्वेश्चन कह रहा है during the month the following details were taken from the job register, number of hours the machine used, machine इस्तेमाल हुई है A without the computer, computer नहीं चला, यानी यहाँ पर ओनली मशीन चली है, और यहाँ पर विद द कंप्यूटर, यानी यहाँ पर मशीन प्लस कंप्यूटर दोनों चला है। मशीन को मैं एम से दिखा रहा हूँ यहाँ पर, देखिए मशीन चली है विदाउट कंप्यूटर, इसका मतलब सिर्फ मशीन, और दूसरा है विद कंप्यूटर, इसका मतलब मशीन और कंप्यूटर दोनों। होता क्या है, इस तरीके की मशीन है जिसके साथ में कंप्यूटर भी अटैच है, तो अब कभी तो मशीन मैनुअली चल रही है या अपने आप से चल रही है, उसको कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, और कई बार कंप्यूटर की भी हमें ज़रूरत पड़ रही है। तो मशीन अकेले कितना चली है, फिफ्टीन हंड्रेड आवर्स।
या मैं कह सकता हूँ कि यहाँ मशीन चली 1500 आवर्स और ये 2000 आवर्स, इसमें मशीन भी चली और कंप्यूटर भी चला, दोनों साथ साथ चल रहे हैं। एक घंटा मशीन भी चल रही है, साथ में कंप्यूटर भी चल रहा है, दोनों चल रहे हैं। अब आप मुझे ये बताइए कि मशीन टोटल कितने घंटे चली, आप लोगों को जवाब देना है, मशीन टोटल कितने घंटे चली। मशीन टोटल चली है 3500 आवर्स। धीरज ने सही जवाब दिया है, 3500 आवर्स मशीन चली है, बिल्कुल 3500 आवर्स चली है। अब जरा देखिए, छः नौ चार छः एक, मशीन चली है इतने घंटे, टोटल 3500 आवर्स। अच्छा, कंप्यूटर कितने घंटे चला है? कंप्यूटर चला है 2000 घंटे। इस 2000 घंटे में मशीन, इस 2000 घंटे में मशीन और कंप्यूटर दोनों थे। अब हम स्प्लिट कर रहे हैं, तो अगर आप देखें तो मशीन तो हमेशा चली है, ये देखिए मशीन हमेशा चली है, कभी कंप्यूटर के बिना कभी कंप्यूटर के साथ, मशीन हमेशा चली है, तो मशीन तो 3500 आवर्स चल गई, लेकिन कंप्यूटर सिर्फ सेगमेंट बी में चला है और कंप्यूटर चला है 2000 आवर्स। ओके, अब जरा देखिए सिचुएशन क्या है, मैं आपको बताता हूँ। पहले 600 आवर्स, ये देखिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मशीन, यहाँ पर लिख देता हूँ कंप्यूटर। पहले 600 आवर मशीन चली, कंप्यूटर नहीं चला। फिर 900 आवर मशीन चली, कंप्यूटर नहीं चला। फिर 400 आवर मशीन चली, 600 आवर्स मशीन चली, 1000 आवर्स मशीन चली, कंप्यूटर चला चला चला। तो मशीन टोटल चली 3500 आवर्स और कंप्यूटर चला 2000 आवर्स। इस तरह से ये काम हुआ है। क्वेश्चन में आपको बताना है मशीन रेट। तो मशीन का रेट है, मशीन का खर्चा देखिए कितना है, 35,000, 35,000, 3500 आवर्स का। तो मशीन का रेट है अपना 10 रुपये। कंप्यूटर का रेट, कंप्यूटर का खर्चा वो भी बाई चांस पैंतीस हज़ार है, थर्टी फाइव थाउजेंड। और कंप्यूटर कितनी देर चला? दो हज़ार घंटे। तो कंप्यूटर का रेट हुआ सेवनटीन पॉइंट फाइव। यानी मशीन चलाओगे तो एक घंटे के दस रुपये खर्च होंगे, कंप्यूटर चलाते हो तो एक घंटे के सेवनटीन पॉइंट फाइव। अब क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है एम एच आर बताना है, मशीन आवर रेट बताना है विद आउट कंप्यूटर और विद कंप्यूटर। अब आप लोग बताइए विदाउट कंप्यूटर कितना खर्चा होगा एक घंटे का? विद कंप्यूटर और विदाउट कंप्यूटर सिर्फ दस रुपये लगेंगे, और विद कंप्यूटर मशीन का पैसा प्लस कंप्यूटर भी चल रहा है। यहाँ पर सिर्फ मशीन चल रही है, कंप्यूटर नहीं चल रहा। तो अगर सिर्फ मशीन चलाओगे तो दस रुपये लगेंगे, और मशीन और कंप्यूटर दोनों चलाओगे तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आपके लगेंगे। सिर्फ मशीन दस रुपये, मशीन और कंप्यूटर दोनों एक साथ ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव। बताइए किसी को कोई डाउट हो तो बोल दीजिए इसमें, किसी को कोई डाउट हो तो बोल दीजिए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है एकदम। अगर कोई डाउट वाला एरिया आपको नजर आ रहा है तो बोल दीजिए। मेरे को लगता है सबको समझ में आ गया होगा। ठीक है, देखिएगा अब क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट देखिए। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी you are required to compute the machine hour rate for the firm as a whole. For the firm as a whole का मतलब सबको कंसीडर करके, for the firm as a whole यानी जॉब ए हो, बी हो, सी हो, सबको कंसीडर करके रेट निकालिए। तो हमने भी पूरी कंपनी के सारे के सारे जोड़ लिए थे hours. For the month when computer was used and when computer was not used. तो ये दो पॉइंट पूछे थे, इसका हमारे पास आंसर सिंपल सा देखिएगा ये हमारे पास आ गया। अगर आप कंप्यूटर यूज करते हैं तो 27.5, कंप्यूटर यूज नहीं करते तो 10 रुपये, बिल्कुल सिंपल सोबर। ओके, इसके बाद में दूसरी रिक्वायरमेंट, दूसरी रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन की, for individual job ABC, ABC individual job को कितना खर्चा बैठा। देखिए ए बी सी, जब विदाउट कंप्यूटर काम हो रहा है तो 10 रुपए के रेट से 6000 9000 डैश। जब विद कंप्यूटर काम हो रहा है तो 27.5 के रेट से 27.5 इंटू 400, 11,000, 600, 16,500, 1,000, 27,500। अब इंडिविजुअल जॉब की कॉस्ट देखनी है कितनी कितनी आ रही है। इसकी कॉस्ट आई 17,000, इसकी कॉस्ट आई 25,500, इसकी कॉस्ट आई 27,500, डिवाइडेड बाई हर जॉब के अपने आवर्स। तो पहली जॉब के आवर्स कितने हैं, अब सबको नहीं देखना, स्पेसिफिक जॉब्स को देखना है। इसके आवर्स हैं 1000, इसके आवर्स हैं 1500 और इसके आवर्स हैं 1000। तो ये 17 रुपये, ये भी 17 रुपये और ये 27.5। तो इंडिविजुअल जॉब्स पे देखेंगे तो इंडिविजुअल जॉब्स का खर्चा और उनके आवर्स देखे जाएंगे, और पूरी कंपनी के लिए देखेंगे तो पूरी कंपनी का खर्चा और पूरी कंपनी के आवर्स को देखा जाता है। दिस इज द वे, इस तरीके से क्वेश्चन किया जाता है। सिंपल सोबर सा क्वेश्चन था हमारे पास। एक क्वेश्चन है हमारे पास 5, क्वेश्चन नंबर 5, देखिएगा। <clears throat> A machine shop has 8 identical drilling machines manned by 6 operators. The machine cannot work without an operator wholly engaged on it. कह रहे हैं कि हमारे पास 8 एक जैसी मशीनें हैं, ड्रिलिंग मशीन है तो हैं सारी ड्रिल मशीन, उनके फीचर्स अलग-अलग हो सकते हैं, वैसे आइडेंटिकल का मतलब होता है एक जैसी हैं, लेकिन हमारे पास इन ड्रिल मशीन को चलाने के लिए ऑपरेटर सिर्फ 6 ऑपरेटर हैं। ओके, और साथ में कह दिया कि बिना ऑपरेटर के, बिना ऑपरेटर के पूरी तरह से इंगेज हुए मशीन नहीं चल सकती। ये देखिए जरा, without an operator wholly engage on it machine can not be work. तो एक ऑपरेटर एक मशीन पे पूरा समय देगा तभी मशीन चल पाएगी। अब मुझे बताइए, आपके पास 8 मशीनें हैं, डेप्रीशिएशन कितनी मशीनों का लगा? 8 का।
इंश्योरेंस कितनी मशीनों करवाओगे? आठ का। अच्छा पावर कितनी मशीनें खाएँगी? वो तो छः मशीनें ही खाएँगी, जो चलेंगी वही खाएँगी। और सैलरी कितने स्टाफ की? छः स्टाफ की, छः स्टाफ है। मुझे बताइए कि किस तरह से आपके पास काम होगा? तो इसमें क्या करना होता है, हमें पहले टोटल कॉस्ट निकालनी है। तो टोटल कॉस्ट निकाल लीजिए, आठ मशीन का डेप्रिसिएशन, आठ मशीन का इंश्योरेंस, जितनी पावर है, इलेक्ट्रिसिटी, सब निकाल लीजिए। लेकिन बताइए ये रिकवर किससे होगा? रिकवरी बेस क्या रहेगा? रिकवरी बेस रहेगा सिर्फ छः मशीन के आवर्स, क्योंकि कभी भी छः मशीन से ज़्यादा नहीं चल सकती। अच्छा होगा क्या, जैसे machine one two three four five six seven eight, आठ मशीनें, तो छः मशीनें जो एंगेज रहेंगी वो कैसे रहेंगी? कभी तो ये वाली मशीन एंगेज है पहली छः, कभी हो सकता है पहली इंगेज है, दूसरी तीसरी नहीं चल रही, चौथी पांचवी छठी सातवीं आठवीं चल रही है। कभी हो सकता है पहली नहीं चल रही, दूसरी चल रही है, तीसरी चल रही, चौथी नहीं चल रही, पांचवी चल रही है, छठी चल रही है, सातवीं चल रही है, आठवीं नहीं, ऐसे घूम घूम के छह मशीनें चलती रहेंगी। तो हमारे पास आठ मशीनें हैं, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे किसी के पास गाड़ियां तो आठ हैं लेकिन चलती सिर्फ छः हैं। तो बताइए खर्चा तो आठ गाड़ियों का होगा, लेकिन जो आपके ट्रांसपोर्ट में जो मान लो आप टैक्सी चलवाते हो तो आपके पास आठ टैक्सी हैं जिसमें से छः जाती हैं, बदल बदल के जाती हैं। एक ओडी है, एक बीएमडब्ल्यू है, कभी ओडी गई कभी बीएमडब्ल्यू गई, तो कभी कोई सी कार जाती है, कभी कोई सी कार जाती है, कभी बड़ा वाला टेम्पो ट्रैवलर जाता है। तो आपके पास आठ गाड़ियां हैं, चलती सिर्फ छः हैं, कस्टमर सिर्फ छः में ही बैठते हैं, लेकिन बदल बदल के बैठते हैं। तो खर्चा आपको आठों का बियर करना पड़ेगा, लेकिन वसूली सिर्फ छः से ही हो पाएगी क्योंकि कस्टमर छः गाड़ियों में बैठेंगे तो वसूली सिर्फ छः से होगी। और ऐसा खूब कंपनियां करती हैं, हर किसी के पास एक दो मशीनें एक्स्ट्रा, दो चार गाड़ियां एक्स्ट्रा, ये सब कुछ होता ही है। ओके, अब हमारे पास इसके सारे खर्चे दे दिए, खर्चों में कोई दिक्कत नहीं है। कह रहे हैं you are required to work out comprehensive machine hour rate for machine shop. अब इसमें देखिए क्या किया, इसमें खर्चे सीधे सीधे दिए हुए थे, खर्चे इसमें सीधे सीधे हैं, सुपरवाइजर, वैल्यू कंजम्पशन, ये सब, इंश्योरेंस, डेप्रीशिएशन, कोई दिमाग लगाने वाला खास काम इसमें नहीं है। आ जाइए, इसके अंदर जो पॉइंट है वो मेन पॉइंट यही है कि आ, ये आ गया हमारे पास फिफ्थ। देखिए इन्होंने क्या करा, सब सारे खर्चे लिख लिए, सारे खर्चे लिखते जाएंगे, ये नहीं सोचेंगे कि कितनी मशीनें लिखे हैं, सारा टोटल कर लेंगे। जब पूरी कॉस्ट आ जाएगी आपके पास, इस कॉस्ट को जो हम डिवाइड करेंगे वो डिवाइड करेंगे छः मशीन के घंटों से, सिक्स मशीन आवर से। इसके अंदर वर्किंग नोट में दिखाया गया है, देखिएगा, as machine can not be worked without an operator only engaged on them, therefore hours for which six operator are available for six months Are the hours for which machine can be used, hence 5760 hours represent total machine hours. तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, ये 5760 निकाला है, इसमें इन्होंने लिया है 6 महीने का डेटा उठाया है सारा, तो 160 आवर्स एक ऑपरेटर दे सकता है एक महीने में, तो 6 मंथ्स में कितना देगा, और 6 मशीनें चलेंगी, तो 6 मशीन्स की टोटल कैलकुलेशन यहाँ पर निकाल कर दिखाई गई है। बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है और आप लोग इसको देखिएगा ज़रूर एक बार। इसके बाद में हमारे पास ओवरहेड के अंदर क्वेश्चन नंबर 6, ये हमारे पास आएगा question number 6 job and batch costing में, ये यहाँ पर नहीं है, जॉब एंड बैच में देखेंगे इसे हम। इसके बाद में हमारे पास ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ये अंडर रिकवरी वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने आपको पास्ट ईयर क्वेश्चन में भी दिखाए थे। इसके बाद में ये भी अंडर रिकवरी वाला क्वेश्चन है, सप्लीमेंट्री रेट का है, 60% डिफेक्टेड प्लानिंग से और बाकी का इंक्रीज इन कॉस्ट से, तो सिंपल वाले क्वेश्चन है जो आते हैं। ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी पहले ही कर चुके हैं बुक में और यहाँ पर दोनों जगह सेम है, सिंपल सा क्वेश्चन है, खर्चे बांटने हैं और कैलकुलेशन करनी है। इसके बाद में फिर से वही सप्लीमेंट्री रेट वाला क्वेश्चन, इसके अंदर वही 50% due to increase in cost है और रिमेनिंग 50% इनएफिशिएंसी की वजह से, यानी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के अंदर तीन क्वेश्चन अंडर रिकवरी के सप्लीमेंट्री रेट के हैं, तीनों एक जैसे हैं, बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। इसके बाद में हमारे पास ये फोर्थ क्वेश्चन भी अंडर रिकवरी का है जो मैंने आपको क्लास में करवाया था। इसके अंदर था, आपको ध्यान होगा, मैंने, अ, लास्ट टू लास्ट क्लास में करवाया था। फिनिश गुड्स 20,000 है प्रोडक्शन, इसमें से 18,000 बिक गया, 2,000 क्लोजिंग स्टॉक रह गया, और 8,000 यूनिट जिनका 50% कंप्लीट है, तो यानी 4,000 इक्विवेलेंट। ये मैंने आपको दिखाया था यहाँ पर, टेस्ट में नहीं अभी, आ, पास्ट ईयर क्वेश्चन में। पास्ट ईयर क्वेश्चन में इसी क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस किया था कि 20,000 यूनिट्स हैं, उसमें से इतना आ गया, 1/3 और 2/3 इधर उधर जाना था। तो सप्लीमेंट्री के सारे के सारे क्वेश्चन भरे पड़े हैं, इसका मतलब सप्लीमेंट्री एग्जाम में पूछा जाएगा, उसकी वेटेज बहुत ज़्यादा है। आज हम लोगों ने एक टेस्ट भी TELEGRAM पे डाला था, देखेगा। टेस्ट था following account balance and distribution of indirect charges are taken from the accounts manufacturing concern for the year ending this is this. Indirect material दे दिया, सबका आ जाएगा। सुपर, सुपरिंटेंडेंट सैलरी यहाँ पर जेड में लिख दी, इसका मतलब सिर्फ जेड की है। तो जो यहाँ पर लिखे हुए हैं ये तो एलोकेशन वाला हिस्सा है, इतना तो एलोकेशन है, ये तो कॉपी पेस्ट आ जाएगा। इसके बाद में कुछ खर्चे दिए गए हैं जो कॉमन है, इनको अपोर्शन करना है। अपोर्शन कैसे करेंगे?
जो जो आपको पता है आप वो वो लिख लीजिए उनके बेस, उसके बाद में जो बचेगा उसे चेक करेंगे। तरीका क्या होता है एग्जाम में अगर आप फंस जाएं, जो जो आसान आसान है पहले उनका ढूंढ लीजिए। जैसे कि एरिया दिया हुआ है यहाँ पर, एरिया किससे लिंक करें, रेंट एंड रेट से। एरिया, तो एरिया के बेसिस पर रेंट एंड रेट्स आ गया, ठीक है जी, एक बेस मिल गया। Insurance, capital value of asset, capital value, depreciation भी कैपिटल वैल्यू, जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी उतना ज़्यादा डेप्रीशिएशन लगेगा। एसेट की कीमत के ऊपर इंश्योरेंस और डेप्रीशिएशन बेस्ड होते हैं। इसके बाद में नंबर ऑफ एम्प्लॉइज है, यहाँ पर मील चार्जेज है। मील चार्जेज यानी कैंटीन का खर्चा, खाने का खर्चा, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज पे बट गया। ओके जी, तो अब जरा देखिए ऊपर क्या क्या हो चुके हैं और नीचे क्या क्या। रेंट हो चुका है, इंश्योरेंस, मील और डेप्रीशिएशन। एरिया, कैपिटल वैल्यू और नंबर ऑफ एम्प्लॉइज काम में आ चुके हैं। अब बचा पावर। पावर किस पर आ जाएगा, किलोवाट आवर्स पर, तो जी ये किलोवाट आवर्स पर आ गया। अब बचा फ्यूल एंड हीट, और नीचे क्या बचा है, रेडिएटर सेक्शन। जिन बच्चों को पता है वो जानते होंगे कि रेडिएटर का काम क्या होता है। होता क्या है, जो इंजन होते हैं, मशीन्स होती हैं, वो काम करते करते गर्म हो जाती हैं, तो एक रेडिएटर सेक्शन रहता है जो उसको ठंडा करता है, उसको कूल मोड में लाता है। तो fuel and heat radiator section से रिलेटेड होता है। और मान लीजिए किसी बच्चे को नहीं भी आता तो भी वो क्या करेगा, आपको ध्यान है बचपन में एक हमारे पास क्वेश्चन आते थे। क्वेश्चन कैसे आते थे, इधर होता था A B C D E और यहाँ भी होता था A B C D E, match करने होते थे। तो बताइए हम लोग क्या करते थे, मान लो इसमें से कोई हमें नहीं आता तो हम क्या करते थे, जैसे ए बी से मैच हो गया, बी सी से मैच हो गया, सी ए से मैच हो गया, डी डी से मैच हो गया। अब ई नहीं आता तो बताइए ई ई से मैच होगा। जो होता था बैलेंसिंग फिगर की तरह से आ जाता था। एक बच्चे ने बहुत अच्छा इसका आंसर भी लिखा था। एक बच्चे को क्या हुआ, इसका आंसर नहीं आता था मैचिंग वाले का, तो उसने क्या करा देखिए, उस बच्चे ने ऐसे मैचिंग बना दी। अब एग्जामिनर निकालता रहे कि किससे कौन सा लिंक हुआ है। तो इस तरीके का भी कुछ काम कर सकते हैं आप लोग। ये एक्चुअल सिनेरियो कॉपी आई थी तो उसमें नज़र आया था, व्हाट्सएप पे आया था, जैसे भेजते रहते हैं ना चुटकुले, उसमें आया था। तो इसे देख के मेरे को लगा कि हाँ भाई ये बच्चा तो अच्छा चालाक है, ये बच्चा जीवन में कुछ करेगा। हाँ जी आ जाइए। अब हमारे पास क्या, हमें सब मिल गया, फ्यूल एंड हीट नहीं मिला तो fuel and heat radiator section से लिंक हो गया, ये खर्चा सारा बढ़ जाएगा, सिंपल है बिल्कुल। इसके बाद में हमारे पास ए और बी, ए ने बी को सर्विस दी है और बी ने ए को सर्विस दी है, दोनों एक दूसरे को सर्विस दे रहे हैं, तो रेसिप्रोकल सिचुएशन हुई।
रेसिप्रोकल सिचुएशन हमने यहाँ पर लिखा है, इक्वेशन मेथड से करना है। अगर आपने इक्वेशन के अलावा किसी भी मेथड से किया है तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, तो फिर आपके नंबर कट जाएँगे। इसके आंसर दिखा देता हूँ मैं एक बार। एक तो ये हुआ 96 वाला, ठीक है, इसका आंसर दिखा देता हूँ। आंसर इसका मिल जाएगा material labour overhead, practical overhead, ये इसका आंसर है। आ, बच्चे चेक कर सकते हैं कि उनका ठीक है या नहीं। कितने बच्चों का आंसर सही आया है टेस्ट में देखिएगा, कितने बच्चों का आंसर सही आया है। ओके, रुपेश का बिल्कुल ठीक है, राधा बॉय का बिल्कुल, राधा रॉय का बिल्कुल ठीक है, रिहान सूरी का ठीक है, सौरभ का गलत हो गया, गोविंद का ठीक है। बच्चों एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है नवंबर 2012 में, नवंबर 2012 में क्वेश्चन आया था, बहुत ही सिंपल। ओके, कई सारे बच्चों ने किया है। इसके बाद में हमारे पास दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन था कि बजटेड ओवरहेड है one lakh thirty five thousand, machine hours है नाइन्टी थाउजेंड। पहले तो रिकवरी रेट निकालिए, ten lakh thirty five thousand divided by ninety thousand, ये हो गया इलेवन पॉइंट फाइव, ये रिकवरी रेट निकल गया आपके पास। इसके बाद में एक्चुअल मशीन आवर्स और एक्चुअल प्रोडक्शन ओवरहेड। अब एक्चुअल मशीन आवर्स दिए तो रिकवर्ड ओवरहेड निकालिए, रिकवर्ड रिकवर्ड हो गए five lakh seventeen thousand five hundred. Actual overhead है एट एटी। इसके अंदर बताया है कि एक्चुअल ओवरहेड के अंदर एक तो वर्कर को कोर्ट की वजह से दिया है और स्ट्राइक पीरियड का दिया है, स्टोर राइट एफ है, राइट ऑफ है और एक्सपेंसिव प्रीवियस ईयर के। ये जितनी भी फालतू चीज़ें होती हैं सब माइनस हो जाती हैं क्योंकि ये जनरल मोड से रेलिवेंट नहीं होती, तो इसे इसमें से माइनस कर देंगे। Eight eighty minus fifty minus thirty eight minus twenty two minus eighteen five hundred, ये बचा seven fifty one five hundred. अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो आ जाएगी आपकी अंडर रिकवरी, क्योंकि एक्चुअल खर्चा है सेवन फिफ्टी वन और फाइव सेवनटीन फाइव हंड्रेड आपका लगा है, तो टू थर्टी फोर की अंडर रिकवरी आ जाएगी। टू थर्टी फोर की अंडर रिकवरी आपके पास आ जाएगी। कह रहे हैं कि हमें एनालिसिस पे पता चला कि वन थर्ड डिफेक्टेड प्लानिंग की वजह से और बाकी नॉर्मल कॉस्ट इंक्रीज है, तो इसका वन थर्ड और two third, one third defected planning की वजह से सेवेंटी एट थाउजेंड ये जाएगा पी एंड एल में, और टू थर्ड वन फिफ्टी सिक्स इसका निकलेगा supplementary rate. One fifty six thousand divide by number of units. कह रहे हैं हमने थर्टी थाउजेंड यूनिट बनाई है जिसमें से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड बेच दी, इसका मतलब आपके पास क्लोजिंग फिनिश गुड्स कितना है थ्री थाउजेंड, तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के पास आ गया five point two, five point two per unit आपके पास आ गया सप्लीमेंट्री रेट। अब five point two multiply by twenty seven thousand ये कॉस्ट ऑफ सेल में जाएगा, five point two multiply by three thousand ये आपका फिनिश गुड्स में चला जाएगा, फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड और वन फोर जीरो फोर हंड्रेड। कितने बच्चों का सही आया है ये? बिल्कुल कितने बच्चों का ये सही आ गया? मोहित का ठीक आया है, सुशांत का ठीक है, सौरभ का ठीक है, राधा का ठीक है, रिहान का ठीक है। तो जिन भी बच्चों ने कराया उनका ठीक है। अगर आपका इतना ठीक है तो आप ये मान के चलिए कि ओवरहेड चैप्टर का आपका रिवीजन हो गया। मोहित का, कमल का, मुस्कान का, इन सारे बच्चों का ठीक है। मोहित, कमल और मुस्कान का भी ठीक है। तो जो बच्चे कर रहे हैं परफेक्ट है। कल से हम लोग स्टार्ट करेंगे कोशिश। एक क्वेश्चन बच्चे पूछते रहते हैं मेरे से, आ, बहुत सारे बच्चे आप में से होंगे जो कोई रेगुलर बैच के होंगे, कोई फास्ट ट्रैक बैच के होंगे। एक बच्चे पूछते रहते हैं कि सर फास्ट ट्रैक बैच में आप मतलब करवाते क्या हो, अगर यहाँ पे जैसे रिवीजन चल रहा है उसमें और फास्ट ट्रैक में क्या फ़र्क है, कि भाई बच्चे डिफरेंस पूछते रहते हैं। तो शायद यहाँ पर मेरे पास, एक मिनट रुकिए मैं दिखाता हूँ, शायद मेरे पास इसमें जैसे ये ओवरहेड, ये ओवरहेड का फास्ट ट्रैक बैच के नोट्स हैं बच्चों हमारी क्लास के। तो ओवरहेड के फास्ट ट्रैक के नोट्स हैं, इसके अंदर जितने भी एक एक पॉइंट है, जितने भी क्वेश्चंस हैं, सारा राइटिंग में लिखवाया जाता है, कोई हवाबाजी में नहीं, पूरे क्वेश्चन समझाए जाते हैं, सारे क्वेश्चन वन बाई वन करवाए जाते हैं, सब चीज़ों के एग्जाम्पल हैं। और ये इतने सारे क्वेश्चन हैं, इतने सारे क्वेश्चन हैं कि ये चलते ही रहेंगे। तो इस तरीके से हमारे पास एक एक सब्जेक्ट का काम चलता है। और हम नोट्स में क्या करवाते हैं, नोट्स के अंदर हमारे एक चैप्टर के अंदर ये सारे क्वेश्चन हैं, ये बी क्यू चल रहे हैं इसके अंदर। तो जैसे ये वाला आ गया हमारे पास, तो 16 क्वेश्चन तो बी क्यू हैं, उसके बाद पास्ट ईयर क्वेश्चन है, पास्ट ईयर क्वेश्चन हमारे पास हो गए 19, तो 16 और 19 ये हो गए आपके पास, हाँ 35 क्वेश्चन जैसे इसमें आ गए, तो 35 क्वेश्चन इसके अंदर कवर हो गए। रेगुलर बैच के अंदर हम लोग क्या करते हैं, कंसेप्ट का रजिस्टर अलग बनवाते हैं, प्रैक्टिकल का रजिस्टर अलग बनवाते हैं। रेगुलर बैच के अंदर प्रैक्टिकल और कंसेप्ट का रजिस्टर अलग-अलग बनता है। तो इसके अंदर कंसेप्ट का रजिस्टर जो बनता है उसके अंदर कंसेप्ट और भी ज़्यादा होता है। उसके अंदर ये सिर्फ कंसेप्ट चल रहा है, ये सारे एग्जाम्पल हैं, इसमें कोई भी न्यूमेरिकल नहीं है, ये सब अपने यहाँ से बनाए हुए एग्जाम्पल हैं जो क्लास में शो करवाए जाते हैं। ये सिर्फ कंसेप्ट कंसेप्ट का पार्ट है, ये सारा इतना इतना कंसेप्ट ही कंसेप्ट है। और प्रैक्टिकल वाले में जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस है, वो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, क्वेश्चन होते रहेंगे, होते रहेंगे, चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, ये इस तरह से क्वेश्चन पूरे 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 चल, तो पूरा क्वेश्चन ही क्वेश्चन पूरे इसके अंदर हम भर देते हैं। और इसके बाद में ओवरहेड के इसके जो नोट्स होते हैं, उन नोट्स के अंदर क्वेश्चन और भी ज़्यादा होते हैं।
उनके अंदर क्वेश्चन और भी ज़्यादा हो जाते हैं, जैसे इसमें 23 क्वेश्चन पी वाई क्यू के और इसके अंदर बी क्यू के क्वेश्चन है हमारे पास 30, तो 30 और 27, तो 57 यानी 60 क्वेश्चन अराउंड इसके अंदर हमारे पास हो गए। तो इस तरह से तीनों चीज़ों में फ़र्क है। तो जो बच्चा पहली बार पढ़ाई करता है उसके लिए रेगुलर बैच फिट रहता है। जो बच्चा कहीं पे पढ़ चुका है लेकिन उसके कंसेप्ट्स वीक हैं, उसकी प्रैक्टिस कम है, उसके लिए फास्ट ट्रैक बैच बहुत बढ़िया रहता है। और जिस बच्चे ने सब कुछ पढ़ा हुआ है उसके लिए हम लोग यहाँ पे रिवीजन कर ही रहे हैं। साथ के साथ आप सभी लोग मैराथन वीडियो जो कॉस्टिंग की हैं वो ज़रूर देखते रहें, कॉस्ट और एफएम की मैराथन वीडियो। तो हर चैप्टर यहाँ पर होने के बाद मैराथन वीडियो देखिए, उससे आपको बहुत अच्छा खासा बेनिफिट मिल जाएगा। तो मैराथन वीडियो साथ के साथ देखते रहिए, रिवीजन करते रहिए, टेस्ट देते रहिए, आप सभी का भला हो जाएगा। कल हम लोग मिलेंगे 10:30 पर कॉस्ट शीट के साथ। कल हम लोग करेंगे कॉस्ट शीट, तो कल कॉस्ट शीट स्टार्ट करेंगे, cost sheet and unit costing. उसमें हम स्टडी मटेरियल को डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसके अंदर स्टडी मटेरियल के अंदर अप्रॉक्सीमेटली सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। तो कल हम लोग कॉस्ट शीट और यूनिट कॉस्टिंग करने वाले हैं, ठीक है। सबको टाटा बाय बाय।